लोहर दगा के उपनगरिये शेत्र पताटोली अर्विंद आर्टो मुबाइल नामक इंडियन आयल के पेट्रोल पम से वहनों में पेट्रोल भराने के बाद कई लोग भूपताओं ने पेट्रोल में पानी होने की शिकायत की कई लोगों की गारियां खराब हो गई मावला प्रशासन के पास पहुचा तो सिविल इस्ट्यू ने अर्विंद कुमार लाल ने अन्चल अधिकारी अरुन कुमार तिर्की और अंचल कर्मी अर्जुन प्रजापती को मौके पर भीजा अधिकारीों ने गारी से निकाले गए पानी युक्त शिकायत वाले पेंड्रोल और पेट्रोल पंप से पेट्रोल निकाल कर उसका सैपल जाच के लिए इंडियन आयल के एरिया मैनेजर के माध्यम से राची भीज दिया पेट्रोल पंप में पहले भी पेट्रोल में पानी होने की शिकायित के बाद इसे सील कर दिया गया था लगभी जद्धो जहथ के बाद पेट्रोल पंप खुला था फिर से इस तरह के शिकायत आने के बाद डाहक और तशासन सतर Count है जानकारी के मुताबिक सुभा 8 बजे मन हो गाउं के दिगंबर पाठक, कल्पना पाठक अपने पुत्र को लेकर बाहर जाने के लिए 25 लीटर तेल पेट्रोल भरा था, गारी स्टार्ट करने पर वह पेट्रोल पंप में ही खराब हो गया, मिस्त्री को बुलाने पर मिस्त्री ने कहा की पेट्रोल में पानी भरा हुआ है, पानी योगत पेट्रोल निकालने पर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुआ, गाड़ी को पूरी तरह से साफ करने के बाद कारवेटर साफ किया गया, फिर से तेल डालने के बाद करीब 4 खरीटे की मशकत के बाद कार स्टार्ट ह पहुंचा पहुंचने को पाद 5-100 पर मेगर उलिया, पट्रोल लेने को बार जाड़ी हमारा इस्टार्ट में हो, हम बिश्टिरी बुलवाया हम, बिश्टिरी बोलवाने के बार बहुत जहोज आद देमे को बिश्टिरी जेख किया थो इसमें पाने निकलने लिगा, फिर टं तरह उसमें तो पानी निकला है कि अथी पैंकी साफ करवा लीजिए आपके सामने है पूरा तेल निकल ला थी इसमें पानी नहीं निकला रहे है कि पानी निकला है अपने राजिस जूड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले